हेलो एवरीवन, इस वीडियो में दो स्टॉक की बात करने वाला हूँ। पहला होने वाला है राजेश एक्सपोर्ट और दूसरा होने वाला है खैतान केमिकल। खैतान केमिकल इसलिए भी कर रहा हूँ क्योंकि आज वहाँ पे 12 परसेंट की तेज़ी देखने को मिली है और उससे रिलेटेड आप लोग एक क्वेश्चन आ रहे हैं कि खैतान केमिकल जो है वो 12 परसेंट बढ़ गया आज। पर अभी भी आपको दिखाता हूँ, वो जो हम लोग ने ट्रेंड लाइन मार्क की है उसके बिलो ही चल रहा है, उसको ब्रेक करेगा तो और अच्छा स्टॉक निकलना चाहिए। दोनों स्टॉक दोस्तों यहाँ पे देखते हैं। और ये जो लोग पूछ रहे हैं कि मैंने स्टॉक को ग्यारह रुपये पे ख़रीदा है, इतने शेयर हैं, दो साल से स्टॉक में वोडाफोन आइडिया में शेयर खरीदे हुए थे, मैंने आज ही स्टॉक को कवर किया और आपको बताया भी आप क्या कर सकते हैं। पूरा वीडियो देखिए, मैंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है कैसे आप अपनी विनिंग सिचुएशन यहाँ पे बना सकते हैं। और राजेश एक्सपोर्ट के लिए कमेंट आ रहा है कि 546 के लेवल पे ख़रीदा है और अभी बहुत लॉस हो रहा है, क्या करना चाहिए, तो इसको भी देख लेते हैं। दो स्टॉक है ना, तो देखिए राजेश एक्सपोर्ट मैंने जब इसको पहले भी कवर किया था, अभी भी कवर कर रहा हूँ। मैं आपसे यही कह रहा हूँ कि ये लॉन्ग टर्म का शेयर है, शॉर्ट टर्म का नहीं है। मैंने इसको शॉर्ट टर्म में एनालिसिस किया ही नहीं है, मैं यहाँ पे मंथली टाइम फ्रेम यूज़ कर रहा हूँ। पहले भी मैंने एनालिसिस किया था, आपको यही बताया कि स्टॉक ब्रेकडाउन दे देगा तो नीचे आएगा, ठीक है, जो कि इसका 530 का लेवल था उसको इसने तोड़ा है, उसके बाद स्टॉक नीचे भी आया है, सस्टेन नहीं कर पाया। आप देख रहे हो कि यहाँ पे बेयरिश इनगल्फिंग बन रहा है, स्टॉक नीचे गिर रहा है, 489 का लेवल आ चुका है। पर आपको यहाँ पे ये ऑब्जर्व करना है, मंथली टाइम फ्रेम देखनी है कि मंथ जब ख़त्म हो रहा है, जैसे कि इस बार अगस्त ख़त्म हो रहा है, तो यहाँ पे किस प्रकार की क्लोजिंग जा रही है स्टॉक में। अगर ऐसी कैंडल बन रही है तो तो स्टॉक में आपका कोई समय नहीं है अभी एंट्री प्लान करने का। स्टॉक आपका रुकता हुआ दिखना चाहिए, मंथली टाइम फ्रेम पे रुकेगा तभी आपके ट्रेड बनेंगे। आपने अगर यहाँ पे स्टॉक को ख़रीद लिया है 550 के लेवल पे, स्टॉक इतना गिरा है, अभी इतना कुछ गिरा भी नहीं है, वो भी देख लीजिए कि आप लोग का बहुत लॉस होने लग गया है, तो क्वांटिटी आप लोग गलत रखते हैं, क्योंकि यहाँ से यहाँ देखेंगे तो स्टॉक हार्डली आपका थर्टीन परसेंट गिरा हुआ है, कोई बहुत नहीं गिरा है। पर होता क्या है कि क्वांटिटी हम लोग बहुत गलत रखते हैं, इसलिए जो है वो लॉस बड़ा होने लग जाता है। अभी राजेश एक्सपोर्ट में यहाँ पे सपोर्ट है, लेकिन ट्रेड तभी बनेगा जैसे मैंने बताया कि जब आप इसको मंथली टाइम फ्रेम पे देखेंगे, मंथली टाइम फ्रेम पे स्टॉक रुकता हुआ दिखना चाहिए। अभी तो आप यहाँ कुछ कर नहीं सकते, अगर मैं कहीं स्टॉप लॉस लगाइए तो तेरह परसेंट ऑलरेडी गिर चुका है, फिर आपका इतना लंबा स्टॉप लॉस का मतलब नहीं है। तो बेहतर है इसको जो है मंथली टाइम फ्रेम में रखिए। स्टॉक आपको रिवर्सल दिखा रहा है, इस, इस महीने तो नहीं दिखा रहा है, हो सकता है अगले महीने दिखाए क्योंकि सपोर्ट के नियर है। जब इस सपोर्ट को तोड़ दे आपके 470, तब थोड़ा चिंता करिएगा कि ये वाला सपोर्ट भी ब्रेक हो गया, क्योंकि उसके बाद स्टॉक के नीचे कोई सपोर्ट ऐसे है नहीं। अगर हम लोग मंथली टाइम फ्रेम देख के चलें तो यहाँ से स्टॉक घूम भी जाएगा, आपका प्राइस आ जाना चाहिए जब तक 470 नहीं तोड़ रहे हैं। तो इस तरीके से पहले आप स्टॉक को देखिए और नीचे अगर ये आपको सपोर्ट दिखा रहा है तब आपकी बाइंग बनेगी। जो कई सारे लोग एक्साइटेड हैं ख़रीदने के लिए कि एक हज़ार का शेयर उनको जो है वो 450 470 में मिल रहा है, तो मंथली टाइम फ्रेम की क्लोजिंग अच्छी होनी चाहिए। डेली टाइम फ्रेम में मैं नहीं जा रहा हूँ, मंथली टाइम फ्रेम की बात कर रहा हूँ। यहाँ पे ये जो कैंडल्स आपको दिख रही हैं ये मंथली क्लोजिंग हुई हैं, एक एक मंथ में ये कैंडल यहाँ पे बनी हुई है। तो मंथली क्लोजिंग यहाँ पे बुलिश होगी तभी स्टॉक ऊपर आएगा, तभी वो हंड्रेड परसेंट रिटर्न बनेंगे। ये चीज़ आपको यहाँ पे ऑब्जर्व करनी है।
तो इसके लिए पूरा सितंबर तक आपको देखना पड़ जाएगा, तब आपके यहाँ पे ट्रेड बनना शुरू होंगे। क्योंकि वीकली आप देखेंगे तो ऐसा कोई ट्रेड नहीं बन रहा, डेली देखेंगे तब भी स्टॉक नीचे ही गिर रहा है, तो भी कोई आपके सपोर्ट काम नहीं आएंगे। तो मंथली टाइम फ्रेम ही है जो आपको यहाँ पे यूज़ करना है, मैंने पुराने वीडियो में भी सिखाया हुआ है। उसके बाद ही आपके ट्रेड बनेंगे जब वहाँ बुलिश कैंडल आएगी, तो उसके लिए आपको स्टॉक को समय देना है। अगर ये 470 रुक रहा है तो फिर ऊपर जाना चाहिए, लेकिन ये समय लेके स्टॉक जाता है, रुकेगा पहले। आप देखो यहाँ से गिर रहा था, रुका, तभी तो आगे गया, 4-5 महीने तो रुकने में ही बिता दिया। आप लोग सोचते हैं कि यहीं से स्टॉक ऊपर चला जाए, ऐसा नहीं है, मंथली टाइम फ्रेम में समय देना होता है। तो इस तरीके से आपको यहाँ पे राजेश एक्सपोर्ट को देखना है, ये क्लियर हो गया होगा। अब चलते हैं खैतान केमिकल की तरफ। तो यहाँ पे वॉल्यूम स्टॉक में देखने को मिली है एकदम से, इसीलिए स्टॉक आपका रॉकेट हुआ है। आज देखिए 120 के एकदम से शेयर खरीदे गए, उसके बाद से स्टॉक जो है ऊपर की साइड निकलता चला गया है। यहाँ देखेंगे 290 शेयर जो है वो खरीदे गए हैं, लेकिन अभी भी आप देखिए ये अपने एक्सपोनेंशियल और ट्रेंड लाइन के नीचे चल रहा है, तो बुलिश नहीं हुआ है स्टॉक। अगर ये ब्रेकआउट दे देगा तो बुलिश है, फिर स्टॉक को अच्छा निकलना चाहिए, ऊपर जाएगा, थोड़ा बहुत हर्डल फेस करे, पर यहाँ से निकल जाए फिर उसके चांसेस बनेंगे स्टॉक में। फाइनेंशियल वगैरह ऑलरेडी मैं दिखा चुका हूँ, कहने का मतलब है स्टॉक ब्रेकआउट देगा तो ये टारगेट दिखाएगा, फिर नीचे आएगा तब आप इसको कैप्चर कर सकते हैं, छोटे स्टॉप लॉस कर सकते हैं, क्योंकि अभी तो वॉल्यूम का गेम चल रहा है। इस तरीके से आपका स्टॉक चल रहा है। और इन केस स्टॉक आपके पास यहाँ कहीं खरीद है, 88 के आसपास की खरीद है, क्वांटिटी लाइट की जा सकती है, फिर नीचे आएगा तो इसको कैप्चर किया जा सकता है, क्योंकि यहाँ पे तो जो भी बढ़ा हुआ है वो वॉल्यूम की वजह से बढ़ा है। और इसमें देखे रहिएगा कि इसकी क्लोजिंग कैसे जा रही है। यहाँ पे देखिए क्लोजिंग अच्छी नहीं हुई थी, ऊपर गया सस्टेन नहीं हुआ तो नीचे आ गया था। यहाँ भी अगर ऐसी क्लोजिंग हुई, ऊपर गया नहीं सस्टेन हुआ तो फिर नीचे आ सकता है। ये आपको कल के दिन देखना पड़ेगा कि कहीं ये जो वॉल्यूम आई है एग्जिट ना हो, क्योंकि वॉल्यूम पहले भी यहाँ आई है, ऐसा इसमें पहले भी होता रहा है, लेकिन स्टॉक फिर भी आपका जो है वो गिरता रहा। तो ये चीज़ आपको यहाँ पे ऑब्जर्व करनी पड़ेगी। यही मैंने यहाँ पे कमेंट भी करा कि ट्रेंड लाइन जो है वो अभी भी ब्रेक नहीं हुई है, स्टिल वो बिलो ट्रेंड लाइन ही चल रहा है, तो आप इसको जो है अभी बुलिश नहीं कह सकते। बुलिश तभी होगा जब ब्रेकआउट हो जाएगा, और वो 72 का लेवल है, 72 73, जब स्टॉक इसके ऊपर सस्टेन कर जाए तब वो ब्रेकआउट है, तब आपका स्टॉक 88 पहुंच सकता है, और फिर करेक्शन लेके थोड़ा नीचे आएगा, तब आप इसमें अपने ट्रेड फिर से बना सकते हैं। या ब्रेकआउट पकड़ रहे हैं तो स्टॉप लॉस आपको 58 के नीचे करना पड़ेगा, क्योंकि वो आपकी मजबूरी है, क्योंकि इतनी बड़ी कैंडल आज बन गई है, कोई भी सपोर्ट ऐसा यहाँ नियर है नहीं, तो बेहतर यह है ऊपर निकल जाए, रिटेस्ट करे, तब ट्रेड बनेंगे। इस तरीके से आप इसे डील कर सकते हैं अगर फ्रेश बैंक ढूंढ रहे हैं। अगर है आपके पास तो, तो निकल रहा है, ये ऑपरेटर ले जा रहा है तो अच्छी चीज़ है, जिसने खरीदा है वो स्टॉक आपके प्राइस तक पहुंचा रहा है, वहाँ क्वांटिटी कम हो सकती है। इस तरीके से खैतान केमिकल को आप डील कर सकते हैं। फाइनेंशियल एनालिसिस ऑलरेडी मैंने किया है, आप उसको भी देख सकते हैं। तो इस वीडियो में दोस्तों इतना ही रखता हूँ, फिर मिलता हूँ अगले वीडियो में। This is me Shalabh Dixit signing off.